नमस्कार दोस्तों PSSM BLESSINGS परिवार से मैं मिशा गुप्ता, पुस्तक Rukmani Aur Kaalchakra Ka Pher के ऑडियो 31 में आपका स्वागत करती हूँ। पिछली कड़ी में हमने जाना कि रामायण काल में सुभद्रा त्रिजटा नाम की राक्षसी थी जो माता सीता के लिए बहुत समर्पित थीं। आइए अब उनकी आगे की कहानी जानते हैं। कुछ पलों के बाद अम्बा ने त्रिजटा की कहानी को जारी रखा। राम और रावण के युद्ध के दौरान त्रिजटा के पति सहित लंका में कई पुरुष मारे गए थे। सीता जानती थी कि त्रिजटा उस जीवन में दूसरा पति नहीं लेंगी और वह उसके लिए गहराई से अनुभव करती थी। जब सीता लंका छोड़ने वाली थी तो त्रिजटा ने उन्हें अपने साथ अयोध्या ले जाने की विनती की, परंतु उसके पिता उससे अलग होने के लिए अनिच्छुक थे क्योंकि उसे लंका के उपचार में सहायता करने की आवश्यकता थी। राम और सीता दोनों ने उनकी भक्ति की गहराई देखी और इसका आभार व्यक्त करना चाहते थे। राम ने उसे यह कहते हुए आशीर्वाद दिया कि उनकी पत्नी की बहुत देखभाल के कारण वह भविष्य में उसकी बहन के रूप में जन्म लेंगी और फिर से उनके बहुत निकट होंगी, जिसे वे सीता के रूप में जानती थीं। इसके अलावा सीता को पता था कि त्रिजटा का विवाह रावण द्वारा तय किया गया था और यह उनके लिए कठिन रहा था। उसे आशीर्वाद देते हुए सीता ने वचन दिया कि जब वह राम की भावी बहन के रूप में पैदा होंगी तो त्रिजटा अपना पति स्वयं चुनने में सक्षम होंगी और यह प्रेम से पैदा हुआ विवाह होगा। यह उनकी सेवा का उपहार था। त्रिजटा का सुभद्रा के रूप में पुनर्जन्म हुआ और वह जिस पुरुष से प्रेम करती हैं और जिसे उसने चुना है वह बहुत ही कुलीन अर्जुन है, जो उनके भाई का प्रिय मित्र है। अम्बा ने इन शब्दों के साथ समाप्त किया। तो यह दुविधा है, फिर से ये दुर्योधन को अर्जुन के विरुद्ध खड़ा करता है, जिससे वह अपना सबसे बड़ा शत्रु मानता है। अम्बा, यह वास्तव में एक अद्भुत कहानी है। हाँ, मुझे यह सुने हुए अब कुछ साल हो गए हैं। मुझे आशा है कि मैंने सही कहानी बताई, परंतु मुझे अंजलि द्वारा बताई गई यही बात याद है और मैं कदाचित ही कभी उसकी या माता की कहानियों को भूल पाती हूँ। अगर ऐसा है तो निश्चित रूप से माता हस्तक्षेप करेंगी। वह सीता के वचन को पूरा करने के लिए एक पद्धति खोज लेंगी।
परंतु बलराम ने जो किया है, उसे वह कैसे ठीक करेंगी? उनके विरुद्ध जाना माता के लिए कठिन होगा और केवल कल का दिन ही शेष है। दुर्योधन अस्वीकृति को हल्के में लेने वालों में से नहीं है। वह पहले ही पांडवों से एक विवाह हार चुके हैं। क्या वे एक और नुकसान स्वीकार करेंगे? चलो एक अच्छे संकल्प के लिए मंदिर में प्रार्थना करते हैं, माता की जीत के लिए। उन्होंने सिर हिलाया और हम वाटिका के किनारे पर चले गए जहाँ मंदिर था। जब हम वहाँ पहुँचे तो अंजलि को ध्यान में लीन पाया। उन्हें वहाँ पाना असामान्य था, क्योंकि वह ज़्यादातर माता के पास ही रहती थी। चुपचाप उनके बगल में बैठकर हम उनके मौन से उभरने की प्रतीक्षा करने लगे। यह जानते हुए कि महल में क्या हो रहा है, उसके बारे में उन्हें कुछ जानकारी होगी। कुछ समय बीतने के बाद अंजलि ने नेत्र खोले और अम्बा को देखा। तुम यहाँ हो? उसने आश्चर्य से पूछा। अम्बा ने सिर हिलाया। अम्बा का अंजलि के साथ मुझसे अधिक व्यक्तिगत संबंध था, इसलिए मैंने उन्हें प्रश्न पूछने का नेतृत्व करने दिया। मैं केवल एक मूक पर्यवेक्षक हो सकती थी। अंजलि, कल क्या होगा? हम तीनों एकांत में मंदिर में थे, इसलिए हमने बेझिझक महल की स्थिति पर चर्चा की। अंजलि ने दृढ़ता से उत्तर दिया कि कल अर्जुन के साथ एक विवाह होगा। अम्बा ने चकित होकर पूछा, अर्जुन के साथ? माता ने ये कैसी व्यवस्था की है? अंजलि ने उत्तर दिया, माता उनके बीच के प्रेम को जानती हैं। वह भविष्य में सुभद्रा की भूमिका के बारे में भी जानती हैं और उन्होंने बहुत पहले ही उससे वादा कर लिया था, इसलिए उन्होंने अर्जुन को द्वारका बुलाया। वह कुछ दिन पहले आए हैं और माता आज सुबह उनसे और सुभद्रा दोनों से मिली। मुझे पता है कि तुम क्या पूछने जा रही हो और मुझे उत्तर नहीं पता। यह कहानी अभी समाप्त नहीं हुई है, ये अभी भी सामने आ रही है। इसे देखने के लिए हमें कल तक प्रतीक्षा करनी होगी। मैं तुम्हें केवल इतना बता सकती हूँ कि अर्जुन और सुभद्रा के साथ बात करने के बाद मैं माता से मिली थी। हम महल के पीछे बड़ी वाटिका में टहल रहे थे और श्री कृष्ण को एक मेज पर एकांत बैठे हुए पाया। माता को देखकर उन्होंने उन्हें अपने पास आने का इशारा किया।
मैं कुछ कदम दूर खड़ी हो गई ताकि उन्हें एकांत में बात करने की अनुमति मिले, क्योंकि मुझे पता था कि यह एक बहुत ज़रूरी बातचीत है। जैसे ही हम पहुँचे, मैंने श्री कृष्ण के नेत्रों में एक चंचल मुस्कान देखी और मुझे पता था कि उन्हें पता है कि माता ने अभी-अभी उनकी बहन को क्या वचन दिया था। वह दिन गर्म था और हम कुछ सुखदायक पेय लेने के लिए अपने रास्ते पर थे। श्री कृष्ण के हाथ में पेय था और उन्होंने घूंट लेकर प्याले को माता और अपने बीच में मेज पर रख दिया। पहले तो मैंने इस पर अधिक ध्यान नहीं दिया, परंतु फिर मैंने देखना शुरू किया कि वे उस पेय के साथ कैसे खेल रहे थे, परंतु मैं उनके इस खेल का अर्थ नहीं समझ सकी। ये तय है, माता ने प्याला उठाकर पीने से पहले कहा। उसे वापस सावधानी से उनके बीच की मेज पर दूसरी जगह रखकर उन्होंने कहा कि सुभद्रा कल अर्जुन से विवाह करेंगी। श्री कृष्ण ने एक घूंट लिया और फिर प्याले को मेज पर अलग स्थान पर रख दिया। माता ने देखा कि उन्होंने प्याला कहाँ रखा था। उन्होंने उसे उठाया, एक घूंट लिया और उसे वापस एक अलग स्थान पर रख दिया। मैं ये देखने में मग्न हो गई कि वे इस पेय को कहाँ रख रहे थे जो वे साझा कर रहे थे। वह इसे मेज के चारों ओर ऐसे घुमा रहे थे जैसे कि वह खेल में विरोधी हों। मैं उत्सुक थी, परंतु समझ नहीं पाई कि इस साधारण बातचीत के पीछे वास्तव में क्या चल रहा था। श्री कृष्ण ने माता को लोक माद्री नाम से संबोधित करते हुए कहा कि उन्होंने बहुत पहले जो वचन दिया था उसे पूरा किया जाना चाहिए। श्री कृष्ण ने प्याले को फिर से अपने होठों पर लगाते हुए बोला कि इसे कुछ भी नहीं बदल सकता है, वह वही है जिसकी वह प्रतीक्षा कर रही थी। माता ने देखा कि उन्होंने प्याले को मेज पर एक और स्थान पर रखा। कुछ क्षण देखने के बाद उन्होंने उसे अपने होठों से लगा लिया। उन्होंने एक घूंट लिया और उत्तर दिया कि इन घटनाओं का बीज बहुत पहले बोया गया था। मैंने माता की आवाज़ में दुख सुना जब उन्होंने कहा कि उन्हें नहीं पता था कि तब बलिदान की मांग की जाएगी, और ये कहते हुए उन्होंने प्याले को मेज के किनारे पर रख दिया। श्री कृष्ण ने धीरे से उत्तर दिया कि टूटी हुई सगाई के लिए एक बड़ी कीमत चुकानी पड़ेगी।
और प्याले को फिर से अपने होठों पर उठाया और फिर उसे मेज के विपरीत किनारे पर रख दिया। फिर बोले, कुरु साम्राज्य में शांति देखने की इच्छा में बलराम बहुत पहले के उस वादे को भूल गए थे और स्थिति को गलत समझा। अपनी विस्मृति में उन्होंने दुर्योधन को अवास्तविक उपेक्षाएँ दी और अब वह दूसरा प्यादा खोजेगा नारायणी सेना को प्राप्त करने के लिए। सुभद्रा बस एक मोहरा थी। कम से कम उसे तो छोड़ दिया जाता, माता ने कहा। माता रस की ओर देखती रही, पर अब उनकी दृष्टि श्री कृष्ण पर पड़ी। दोनों ने कुछ क्षण के लिए एक शब्द भी नहीं कहा। अंत में माता ने ये शब्द कहे जिससे मेरे रोंगटे खड़े हो गए। मैंने यह बीज बोया है, मुझे इसके परिणाम भुगतने होंगे। मेरी बहन सुभद्रा के लिए ब्रह्मांड को फिर से व्यवस्थित किया जा सकता है, जगन्नाथ। श्री कृष्ण ने आह भरी और अपना सिर हिलाते हुए कहा, मैं तुम्हें यह एकांत नहीं सहने दूँगा। फिर उन्होंने अपने नेत्र उनकी ओर से फेर लिए और देखा कि उन्होंने ध्यान से प्याला नीचे रखा। उन्होंने इसे फिर से उठा लिया। पेय पीने के बाद उन्होंने उसे सीधे उनके सामने मेज पर रख दिया और कहा, यह मिलान केवल उनके प्रेम की पूर्ति के लिए नहीं है, बल्कि भविष्य के बीजारोपण के लिए है। बहुत पहले के तुम्हारे वादे ने कुछ ऐसी ताकतों को काम में लगा दिया था जो अब अपना परिणाम देंगी। माता ने एक और घूंट लेने से पहले उन्हें प्रेम से देखा और फिर दृढ़ता से प्याले को उनके सामने मेज पर रख दिया। मैंने अपना काम कर दिया, बाकी मैं आप पर छोड़ती हूँ। उन दोनों ने कुछ पल एक दूसरे को देखा और फिर श्री कृष्ण ने उनका हाथ थाम लिया। कुछ देर बाद दोनों जाने के लिए उठ गए। मैं आमतौर पर माता के शब्दों और उनके खेल को समझने में सक्षम हूँ, परंतु मैं इस दृश्य और बातचीत को भेद नहीं सकी। ये ऐसा था जैसे वो दो शक्तिशाली जीव ब्रह्मांड को फिर से संतुलित कर रहे थे, हमारे विश्व को प्रभावित करने वाली ताकतों को फिर से संगठित कर रहे थे। मैंने पहली बार देखा कि हर क्रिया, हर शब्द और विचार में वह एक दूसरे के साथ पूर्ण सामंजस्य में चलते हैं, पूर्ण लय में काम करते हैं, जो एक आरंभ करता है, दूसरा समाप्त करता है। वह भीतरी क्षेत्र में काम करती हैं, जबकि श्री कृष्ण बाहरी क्षेत्र में काम करते हैं।
कल होने वाला यह विवाह कोई साधारण मामला नहीं है। इसका गहरा महत्व प्रतीत होता है और साथ ही मैंने देखा कि कैसे वह बलराम को सगाई तोड़ने के दोष से बचाने के लिए काम कर रहे थे। बलराम को यह एहसास नहीं था कि दुर्योधन उनका उपयोग कर रहे थे। बलराम के प्रति अपने स्नेह के कारण श्री कृष्ण और माता को उन्हें किसी भी दोष से मुक्त करने की एक पद्धति खोजना होगा। मुझे ठीक ठीक नहीं पता कि कल क्या होगा, परंतु मुझे विश्वास है कि इससे पर्याप्त कोलाहल होगा। अंजलि ने हम दोनों की तरफ़ देखा। तुम दोनों इस बात को गोपनीय रखना जानती हो, इसलिए मैं इसे तुम्हारे साथ साझा कर रही हूँ। माता के आसपास होने वाली कई रहस्यमयी चीज़ों के बारे में मैं कम ही बोलती हूँ, परंतु कल तक ये घटनाएँ दूर दूर तक जानी जाएँगी। कुछ ही लोग समझ पाएँगे कि ये घटनाएँ क्यों और कैसे घटित हुई हैं। अंजलि ने जो कहानी हमारे साथ साझा की थी, उसने मुझे गहराई से प्रभावित किया और मैंने पूरी रात यह सोचते हुए बिताई कि इसका क्या उद्देश्य है। इतने वर्षों से इस बात के कई संकेत मिल रहे थे कि माता कोई और नहीं बल्कि सीता देवी हैं, बस दूसरे रूप में। परंतु इस बात की पुष्टि कभी नहीं हुई थी। जो कहानी मैंने अभी सुनी थी, वह एक और संकेत था कि ऐसा हो सकता है या यह कि कम से कम दोनों के बीच एक मज़बूत संबंध है। अगली सुबह महिला निवास में मिठाइयों की कई थालियाँ पहुँच गईं। महल में विवाह का उद्देश्य द्वारका के हर नागरिक के लिए दावत था। जब मैंने सुबह सुमति को देखा तो मैंने अनभिज्ञता जताते हुए उनसे पूछा कि सुभद्रा किससे विवाह कर रही हैं? उन्होंने बताया कि सुभद्रा हस्तिनापुर के राजकुमार दुर्योधन से विवाह कर रही हैं और इस विवाह के बारे में पूरी द्वारका जानती है। मैं उत्सुकता से दिन बीतने की प्रतीक्षा करने लगी। संध्या तक मैंने सुना कि क्या हुआ था। बहुप्रतीक्षित विवाह समारोह शुरू होने से ठीक पहले अर्जुन अप्रत्याशित रूप से घटनास्थल पर पहुँचे। उन्होंने सुभद्रा को अपने घोड़े पर बिठाया और इससे पहले कि कोई कुछ समझ पाता, वह तेज़ी से सवार हो गए। एक बड़ा कोलाहल हो गया था और उग्र दुर्योधन ने अपना बदला लेने की कसम खाई थी। परंतु बलराम भी अन्य लोगों की तरह ही हैरान थे और उन्हें दोष नहीं दिया जा सकता था। मुझे विश्वास है कि द्वारका के लोग यह जानकर प्रसन्न होंगे कि हमारी प्रिय सुभद्रा का विवाह अब ऐसे महान चरित्र के व्यक्ति और हमारे युग के महान योद्धाओं में से एक से होगा। यह श्री कृष्ण और रुक्मणी के बीच विवाह जैसा हुआ था।
इसकी लगभग सटीक पुनरावृत्ति थी, परंतु मुझे आश्चर्य हुआ कि उपस्थितियों में से किसी ने इस संबंध को उस प्रकार से समझा था। क्या वे इन घटनाओं के पीछे उनका हाथ देख सकते थे? श्री कृष्ण और माता की ये दो प्रिय, दो महान आत्माएँ जो उनके लिए इतनी समर्पित थीं, अंततः एक हो पाएँगी और बहुत पहले बहुत अलग समय पर किए गए एक वादे को पूरा किया गया था। मैं ये सब देखकर चकित हुए बिना नहीं रह सकी। फ्रेंड्स, सुभद्रा जी के विवाह के साथ ही मैं आज की कड़ी को समाप्त करती हूँ। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।